दबंग टीन के विलें को सल्मान का खास गिफ्ट किचा सुधीप ने शेर की फोटो सल्मान खान की फिल्म दबंग टीन ब्रिलीज हो चुकी है और बॉक्स आफिस पर ठीक ठाक कमाई भी कर रही है सी ए और ए नार सी को लेकर हुए प्रदर्शनों के बीच सल्मान की इस फिल्म की कमाई पर फर्क भी पड़ा था लेकिन अब ये फिल्म रफ्तार पकड़ रही है और दर्शकों का मनुरवन जन कर रही है हाला कि सल्मान की ये फिल्म उनकी पिछली कई फिल्मों की तरह की मसाला फिल्म है और फिल्म में भर पूर आक्शन भी है फिल्म में में विलेन के तौर पर काम कर रहे कीचा सुदीप को हाल ही में सल्मान ने एक खास गिफ्ट भी दिया है सल्मान ने सुधीप को एक जैकेट गिफ्ट की है जिसके बैक पर उनके फेवरेट डॉक की तस्वीर देखी जा सकती है सुधीप ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की है जिसमें वे इस जैकेट को पहने हुए नजर आ रहे हैं और सल्मान इस जैकेट पर छपे डॉक को किस करते नजर आ रहे हैं उन्होंने लिखा सल्मान खान ने जब मुझे ये जैकेट गिफ्ट कि थी तो उन्होंने मुझ से कहा था कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि इस जैकेट को मैं अपने आप से कभी अलग करूँगा उन्होंने अपने फेवरेट डॉग को चैकेट के पीछे छबवाया है और मैं समझ सकता हूँ जब आप किसी से एतना कनेक करते हैं दबंग टीन के बाद राधिय में भी साथ काम कर रहे हैं सलमान और प्रभुदेवा बता दें दबंग टीन को क्रिटिक्स और पबलिक का मिला जुला रिस्पॉंस मिला है फर्स्ट डे मूवी के 40 करोड कमाने की उम्मीद थी लेकिन फिल्म की कमाई को नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर चल रहे प्रोटेस्ट की वज़े से नुकसान झेलना पड़ा है गवर तलब है कि इस फिल्म के पिछले दोनों पार्ट्स ने अच्छा कलेक्शन किया है दबंग टीम को प्रभुदेवा ने डाइरेक किया है सई मांजरे कर ने इस मूवी से इंडिस्ट्री में डेब्यू किया है सई मांजरे कर के अलावा इस फिल्म में सुनाक्षी सिन्हा, किचा सुधीप और अरबाज खान जैसे सितारों ने काम किया है इस फिल्म के बाद सलमान फिल्म राधे में एक बार फिर प्रभुदेवा के साथ काम करेंगे